हालो स्ट्ट्रेंट्स माइसल भूपेन सिंग एसोजेट प्रोफेसर डेपार्टमेंट आप मेकनिकल एंजिनिंग रातिवड केमपस जैसा हम लास्ट क्लास में पढ़े हुए थे मिग टाइप साफ आर्क वेल्डिंग में मिग पढ़ा हुआ था मैटल इनाट गैस बेल्डिं आज उसी का एक upgraded form पढ़ेंगे हम TIG तंगस्टन इनर्ट गैस बेलिंग सबस्पहले अपने यह देख लेते हैं कि तंगस्टन इनर्ट गैस बेल्डिंग होता क्या है इस प्रोसेस आफन काल्ड गैस तंगस्टन आर्क बेल्डिंग इस सिमिलर तो मिग एमाईजी इन देट इस तंगस्टन इनर्ट गैस इसका जो दूसरा नाम है वो गैस टंगस्टन आर्क बेल्डिंग माईजैसे अपन मिग में गैस यूस करते था सिल्डिंग के लिए यहां पर भी सिल्डिंग के लिए गैसी यूस करते हैं और बस थोड़ा सा कुछ-कुछ अंतर है इसमें अब अब इसमें एक चीज आगे एक क्या कि इसमें जो वेल्डिंग आपको करनी है वह वेल्डिंग अपन किस चीज से करते हैं हीट से और वह एक कहां पर आती है नान-कंज्बिमोंबल टंगस्टन एलेक्टोड और जो जॉबपीस होता है उसके बीच में तो हमें पते हिए कि हम यह इसमें !! सब्सक्राइब करते हैं फो तो वह बहाँ पर उसने हीट जनरेट करी ठीक है नान कंजीमेबल टंगस्टन एलेक्टोड अपन इसमें यूज करते हैं दसीलिंग इस अप्टेंड फ्राम एन इनर इनर्ट गैस सच एज हीलियम और आर्गन और मिक्चर आफ टू जो हमको आक्सिडेशन से बचाने के लिए यहां पर क्या होता है सबसे पहले नमर तो यहां पर दूसरी चीज कि यहां पर बेल्डिंग की प्रोसेस हो रही है वो हीट से हो रही है मतलब इसका है कि आप यहां पर फिलर मटेरियल यूज कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते हो तो उस कंडिशन में हमको अगर आपने filler material यूज किया है या नहीं किया है secondary है लेकिन आपन को क्या है वहाँ जो सरफेस को आपने plastic deformation तक लाए हो और उसके बाद उसको अपने थोड़ा सा एक medium की तो यहां पर अपन फ्लक्स का यूज नहीं करते हैं इंस्टीड आफ फ्लक्स भी यूज गैसे कौनसी हीलियम आरगन या फिर इन दोनों का मिक्चा ठीक नहीं इन मैंसे भी आरगन एक बहुत अच्छा अप्सन है यूज करने के लिए कैसे जैसे इसमें आगे आपको पताया गया है कि आरगन इस मोर बाइडली यूज देन हीलियम विकास इट इस हैवियर गैस प्रोड्यूसिंग बेटर सील्डिंग एट फ्लो एट लो फिलूर एट ठीक नहीं देखो आरगन हीलियम दोनों लाइट गैस होती है यह सब को पता है अगर उनको आप मिलेगी तो वो क्या है कि जो जितनी देर के लिए वहाँ पर गैस नीचे रहेगी उस सर्फेस के आसपास में उसका जो ऑक्सिडेशन है वो उतना ज्यादा प्रोटेक्ट हो जाएगा तो इसकी फ्लोरेट लो फ्लोरेट का मतला भी होता है कि जब थोड़ी सी है तो थोड़ सेकेंड लेगी कुछ मिली सेकेंड लेगी तो वो सर्फेस पर रुकी रहेगी लेकिन अगर बहीं पर अपन हीलियम का यूज करेंगे तो हीलियम उतनी देर तक नहीं रुकता है ठीक है और वो गैस अपर लिया पर चली जाती है अक्मास्पिर तो अपन को क्या है कि इसमें अधने हीलियम उसकरते तो उसकंडिशन में क्या है अपन आर्गन का यूज करते है और उसमें अपन को जो उसकी फ्लो की रेट वह उनको कम कर लेते हैं यह टंगस्टन वेल्डिंग का systematik डाग्राम है इस डाग्राम में देखो और जो आपने पिछले लेक्टर में देखा था MIG का, यह दोनों में जादा अंतर आपको नहीं आएगा समय में, गन उसमें भी यूज हुई है, इसमें भी गन यूज हो रहा है, इसमें भी इलेक्टिसिटी, इलेक्टोड के थुरू जा रही है, उसमें भी इलेक्टिसिटी, इलेक्टोड के थुरू गई थी, इसमें भ उपर एलेक्टोड दो रील के बीच में से निकलता था तो वो क्या है तो उसको अपन को कंटीनेसली फिलो करवाना पड़ता था तो उसके कारण उसमें वो फिलर मटेरियल का भी काम करता था एलेक्टिसिटी लाए एलेक्टिसिट्य आने पर आर्क जन्रेट हुआ आर्क जन्रेट हुआ तो ही डिवलैब उन्सकार्श की लेकिन इसमें अइसा कुछ नहीं है इसमें क्या होता है गैस आई गैस ने चारो तरफ पहले इस राउंडिग को कबर कर लिया और उस इसने वहाँ पर उसको प्रोटेक्ट करवा दिया किस चीज से ऑक्सिडेशन होने से सर्फेस को जो की प्लास्टी डिफरमिशन और मेल्टिंग पॉइंट तक आया है अब इसमें फिलर मटीरियल अपने यूज कर सकते हैं और नहीं कर सकते हैं वह डिपेंड करता है प्रॉपर पर प्रेसर गेज भी लगा रहता है रेगुलिटर वाल भी लगा रहता है वहां से अपन प्रेसर देख लेते हैं कितने प्रेसर पर हम उसको रेगुलेटर के फिलो करवाते हैं तो वह अपन को यहां से फिलोरेट पता चल जाती है कितने फिलोरेट पर आई है गैस आ रही ह जैसा आपने प्रिवियस स्लाइड में देखा कि अगर आप यहां पर हिलियम का यूज़ करते हो तो आपको फिलोरेट थोड़ी जादा रखनी पड़ेगी, आरगन का यूज़ करेगो फिलोरेट थोड़ी सी कम रखनी पड़ेगी, यही मैन अंतर है एक टंगस्टन इनर्ट यहां कंजुमिबल इलेक्टोस्ट होता है और टीक मैं कनीलो अलएक्टोक को यूज नहीं होता है मतलब है कि जो range है वो 250 ampere का है यह या इसका यह मतलब नहीं है कि आप हर welding 250 ampere पर कर रहे हो मतलब वो टार्च जो sustain कर सकती है वो 250 ampere की जो heat generate होगी वहाँ तक वो sustain कर सकती है तो अपन इसकी maximum range जो देखते हैं वो 250 ampere देखते हैं बोट source can use AC power supply भी अपने उसकर सकते हैं और DC power भी supply यूज़ कर सकते हैं सिर्फ अंतर इतना होता है कि AC power supply अगर आप यूज़ कर रहे हो तो non-ferrous ally रहेंगे वहाँ पर except deoxidized copper copper अगर deoxidized है तो उसका अपन को अपन building नहीं कर पाएंगे ठीक है और जो फिर असला होता है उसके लिए अपन DC power कर यूज़ करते हैं तो पहले सबसे पहले क्या है टिक के लिए आपको material select करो material select करने के बाद में फिर आप source आप power select करो कि आप कौन से source उसमें यूज़ कर रहा है यह यूज़ कर रहा हो या फिर DC power source यूज़ कर रहा है ठीक है उसके हसाब से अपन उसको set करेंगे फिर करेंट का फिलो आप देख लेंगे क्योंकि करेंट जैसे अपनने लेक्टिक आर्क वेल्डिंग जब आपनने पढ़ा हुआ था तब उसमें अपन 50, 250, 100, 150, 175, 75, 10, 20 तो जितनी करेंट आपको चाहिए नौप के हसाब से अपन उसको fix कर लेते हैं कितनी अपन को करेंट चाहिए उतनी करेंट को अपन इसमें फिलो करवा देखते हैं जैसे अपने जो टिग है उसमें 20 अंपिर तक की करेंट में रखते हैं ठीक है और उसके जिए वाद में फिर उसमें गेस फिलो करवा कि जो अपन को वेल्डिंग करनी वो वेल्डिंग अपन करते जाते हैं नेक्स्ट है फार थिन मेटल एंड इंडिकेट पार्ट्स दक करेंट में भी रिडियूजड अप्टू 3 अंपिर मतलब यह है कि अपन इसमें अगर पतली प्लेट का यूज़ कर रहे हो आप वेल्डिंग करने के लिए पतली प्लेट पर आपको वेल्डिंग करना है तो उस टाइम पर अपन इस करेंट को रिडियूस करके 3 अंपिर तक भी ले आ सकते हैं ठीक है यह डिपेंड करता है सरफेस पर जैसे क्या होता है कि आपने एक ज को ट्रक होगे इस पार्किंग करवाने के लिए वह इतनी हीट डेवलप कर देगा मिली सेकेंड के अंदर कि वह वहाँ पर खोल कर देगा पूरी मेटल को ही मेल्ट कर देगा जबकि हमारा उद्दिस क्या रहता है सबसे पहले कि जो पैरेंट मेटल होता है उसको अपन प्ला कि फिलर माटेरियल अलग से लेते हैं और फिर उसका अपन यूज करते हैं तो वह उसको फिल कर देता है ठीक है इसके बाद में नान जीविवाल एक्टोट एस तंग अस्टने इजी इजूज विट मेंस कजूंड रहा हो पार तंग स्टनन का जो मैंटिंग पॉइंट होग थी मेंटिंग हुटायों एवके दिक ते का अनूए जो हीट जनेरेत हो रही है उसमें आसानी से वो सस्टेन पर सकता है ठीक है नेक्स्ट है दा एंडा वेल्डिंग गन इसमेड आफ हाई इंपक्ट सेरेमिक और इस बाटर कुल्ड यह सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यह दो तीन पॉइंट अभी से पहले आपन देखते हैं कि देखो सबसे बहले नम्मर तो उसको आपको सेरेमिक का बनाना है यह एक कंडिशन है और अगर सेरेमिक का नहीं बनता है तो आप उसको बाटर कूल कर दीजिए वहां पर टेंप्रेटर कॉंस्टेंट होना चाहिए जो इसका गन का टिप है यह आपन बोल सकते हैं वहां पर नूजल लगाऊ रहता है एक्चुली में एंड पर नूजल के तरह निकलती है अब अगर अपने ऐसा देखते हैं कि वह अगर आप जो प्रेसर रगुलेटर लगा हुआ था उससे आपने कम प्रेसर पर या फिर फ्लो रेट कम करके आपने गैस को फिलो करवाया अब गैस आगी किसमें गन में गन के बाद में आपने नोज आपने पढ़ा हैं किसको इलेक्टरोट को जाब पीस से तो वो क्या होता है कि वो जैसा ही आपने उसको तुछ किया इस पार्किंग हो गई अब इसके बाद में कुछ gap maintain हो जाएगा जैसा अब अपने पहले पढ़ा हुआ था कि कितना gap maintain होना चाहिए तो उसके बाद में पिछले slide में देखा होगा जो डाइग्राम अपने देखा था टेक का उसमें electrode की भी कुछ length आपको देख रही है तो वो gap और electrode की length इतनी distance पर रह point है वो बहां तक पहुंच सके अगर आपने flow constant रखा और उसके बाद में यहां पर आपने temperature constant नहीं रखा कहां पर टिप पर नोजल की टिप पर तो वो क्या होगा कि वो उस नोजल की जो diameter diameter को बढ़ा हो जाएगा हो ठीक है क्योंकि जैसे ही उसको heat मिलेगी expand होगा तो expand होगा तो नोजल का diameter बढ़ेगा और जैसे नोजल का diameter बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा वहां से जो flow rate आ रही थी वो flow rate तो constant आई रही है बट यहां पर pressure से या velocity के साथ में जो gas निकलनी चाहिए थी वो gas नहीं निकलेगी तो जब वो gas नहीं निकलेगी तो क्या होगा वो बहाँ joint तक नहीं पहुच पाई और वो यहीं से यहर में उपर उड़ जाएगी तो उस condition में अपन को क्या करना पड़ेगा कि वो temperature constant रहे ताकि उसमें वो जो नोजल आपने लगाया हुआ है वो एक particular speed से gas को flow करवाए कहां पर उस job piece के joint तक इसलिए अपन को वहां पर उसको ceramic के बनाना रहता है जो की temperature को high temperature को sustain कर लेता है या फिर अगर दूसरे material का बन रहा है तो आप बाटर कूल कर दीजिए उसको ठीक है इसके बाद में फिर ग्रेंट बेल्डिंग इस यूज़्ट फार बेल्डिंग आफ अलुमीनियम एंड इट्स एलाइ इस टेनलेट सिटील मेंगनेजियम इस लाइ निकल बेस लाइ कॉपर बेस लाइ कारवन स्टील एंड लो एलाइस टेहीं जैसा आपन ने देखा कि यह अलाइक लिए भी परक्कट है मसीन और फिरसलाइक लिए भी या फिरस में परक्प्रक्ट है थिए बहुसारी मसीन है कि अगर आप सिंपल अर्ग वेल्डिंग देखोगे तो वह वह और को कीरा न इस दोनों को कर रहा है और इसमें सब टाइब का रहा है carbon steel का carbon का percentage जादा है उसको भी सखर रहा है तिक है निकल विसलाय उनको भी कर रहा है aluminum को भी कर रहा है ये और उसके alloy को भी कर रहा है stainless steel को भी कर रहा है मतलब कुल मलाकर करके low alloy steel है ठीक ना file मिलाकर कि यह कि आप मैग्जियुम वेराइटी घिक से भी ज़्यादा होती है लेकिन जो मैग्जियुम भाराइटी आपन जो यूज करते हैं तिक यहां स्टेल भी हो गया टिक कार्बन स्टील बिल नहीं तो सारे टाइप हो गया जैपने टाइप अपन देखते हैं सारे यह पूरी आवी और यह फेरस नान फेरस दोनों में हैं और यह मतलब यह कुल मिलाकर के मशीन अगर हम देख हैं इसको तो हमारे साथ से पूरी परफेक्ट है क्योंकि दोना टाइप की मटेरियल को कर रहा है तिक वेल्डिंग कें आलसो भी यूज़्ट दक कम्माइनिंग मतलब क्या है कि दो अलग अलग टाइप जैसे एक हम जो पर डिक करते हैं और यहां तो इसमें क्या होता है लेकिन प्रापर्टी दोनों की अलग अलग होती है तो वह नहीं करती वैलिंग तो उस कंडिशन में लेकिन इस मसीन में अगर आपन देखते हैं तो यह वैल्डिंग पॉसिवल है हाड़ फेसिंग मेटल्स का मतलब यह होता है तो वह आसानी से वहां पर जॉइंट नहीं होता है और वह इसमूँच सरफेस नहीं देती है या फिर मटेरियल वहां पर कनेक्ट नहीं होता एक दूसरे से तो वो हाड फेसिंग होती है उनको भी अपन टिक से कर सकते हैं उसका रीजन क्या है कि इसमें अपन पहले इनको हीट करते हैं मैटल को ठीक है डारेक्ली फिलर मटेरियल फिल नहीं करते हैं जैसे आगर अगर अपन मिंग में देखें तो मिंग में क्या है जैसे आपने हीट इस प्लास्टिक डिफार्मिशन तक ले जाते हैं नेक्स्ट है इस प्लेट ओवर 6.4 मिलिमीटर थिक जाब मतलब यह है कि आप 6.4 मिलिमीटर से ज्यादा मौटी जो सरफेस होगी उसको आप बेल्ड इस मसीन के थुरू नहीं कर सकते हैं अच्छे दियान रखना 6.4 मिलिमीटर थिक जाब है हमको इससे कम की जो जाब रहेगी उसको ही अपन कर पाएंगे बेल्डिंग मतलब जैसे आपने नार्मल तोर पे ले लिया कि 5 mm, 10 mm, 15 mm, 20 mm तो इन सब पर टिक काम नहीं करेगा टिक किस पर काम कर देगा जो 5 mm का है उसके उपर टिक काम कर देगा 3 mm का है अगर जितनी पतली प्लेट होगी टिक उतना अच्छा होता है और उतना जादा आपन इसको यू सॉपर टू मिख टिक है अब इसमें जो ऑपन टिक को देख रहे हैं यह थिन और इसमाल प्लेट के लिए यह यूस सुटेवल होती है यूस तो ख्याटी की अपने इसको शुटेवल उसमें electricity flow करवाई ती ना वहां ऊपर से रील चालू हो जाती है और वो मैटल को भी मेल्ट करना चालू कर देता है और करेंट तो फिलो करी रहा है तो उस टाइम पर अन्नेसेसरी वहां पर मैटल का डिपोजीशन भी हो जाता है और दूसरा जो अपन को जो सर्फेस या उसकी जो फिनिसिंग चाहिए वो फिनिसिंग अपन को नहीं मिलती है ठीक है आगया यहां तक समझ में आपको टिग अपको लिख सकते हैं आप लोग तो नेक्स्ट है इसका एडवांटीजेस अप टिग वेल्डिंग ठीक है इट पूडूसेज हाई क्वालिटी वेल्डिंग इन नान फिरस मेटल अब देखो एक सिंपल से चीज़ है एक तो नान फिरस मेटल है अलूमिनियम अलाय है कापर अलाय है ठीक है ना तो यहां पर शकुक ऑदादते हृं तो उनकी सर्फिस वैसे ही समूथ होब प्लस टिंग में आप जब इनको वलिंग करते हैं तो इसमें फिलर मटेरियल की नान्मल तोर पर जबड़त नहीं पड़ती है तो जब आपको फिलर मटेरिल की जबड़त नहीं पड़ रही है तो क्या होता है जब जैसे दो प्लेटों को आप एकटा करते हो और उनको आप हीट कर देते हो जैसे उनको आप हीट करते हैं तो फिलास्टी डिफार्मिशन पर आते हैं थोड़ा से ओर हीटिंग उसकी बढ़ जाती है तो वह बोल्टन इस्टेज में आ जाते हैं अब दोनों आकर कर वहाँ पर चिपक जाते हैं अब जब वहां पर चिपक गए दोनों तो अब इसके बाद में क्या होता है कि जैसे आप उनको देखोगे कि यहां से जो सर्फेस अपन देखते हैं कि बेंडिंग हो रही है कि नहीं हो रही है तो जब आप उसमें एक्सेस आप मोल्टन मेटल नहीं डाल तो वह जो उसी की सर्फेस की मेटल है वही सर्फेस की मेटल उसका जो गैप है उसको प्यूर कर रही है दो यह तो वहां पर ट doctrinal डियर ब्रह सबकर के देख Hai two hundred इंडिक तो बहां पर एक अलग से एस्ट्रा मटेरियल डिपोजेट हो जाता है मुल्टन मेटल वाला वह अपन को इसमें नहीं मिलता है ठीक ना क्योंकि अपन मटेरियल उसमें फिल ही नहीं कर रहे हैं कंप्लीट हो जाएगा तो जैसे अपन नार्मल बेल्डिंग करते थे कि उसमें अपन उसके उपर फ्लक्स जमा है तो उसको अपन फिर चिपिंग हैमर से अपन उसको रिमूब करते दें वह उसकी ज़रूत ही नहीं है यहां पर जब मेटली डिपोजिट नहीं हो रहा है या उ लगर्टर्ण फार्क एंद बैलड पूल आर किलिएर्ल लीजीबल तो थी जवा फिला अएल्यम या यूमैToday यूजिन लाहिए हुगलेशो लगाएगा और बस मूसी धर बेल्दिंग करेंगा है वहां हमें करता है तो यहां अपने पर देखना माुआ नहीं पड़ता है अर्व एक ही तो अ वह इट वाली समझ में सिन्ह材Ռ की कि एक हाई है क्योंकि एक तो इलेक्टोड का ही डायमीटर बहुत कम होता है तो वह वहां पर एलेक्ट ने जो आर्क बनता है वह छोटा सा बनता है और वह हीट जनरेट कर देता है तो आसानी से अपने उसको ग्लास में से देख सकते हैं में और में उसको और बताया है तक आसा में आपको बताएज थि कहीं पड़ियों में और नहीं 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 करता है अगर इस के बीच में घया तो गिए इस से हो रहा है कि नहीं हो रहा है यह डेपेंड करता है उस चीज में और उसके बाद में अपने डेखा तो जो सुनार की दुकान होती है बहाँ पर आप देखो कि वह जो रेपेर कर बर करता है वो जब किसी चीज पर टांका रखना रहता है तो पहले फ्लेम को उस तरब करता है फूंक करके और उसके बाद में ये कलग से राड लेता है और राड उसके ऊपर रखता जाताどう Kṛṣṇa होती जाती है वो कहलाता है Filler material उस सेम फिलर material यहां पर भी अपन यूज़ करते हैं बसंतर इतना होता है यहां पर टंगस्तन से अपन आर्क से हीटिंग कर रहे हैं या मैनुवली भी इसको आपरेट कर सकते हैं हास से भी अपन इसका यूज कर सकते हैं fine work produces with low flow rate of gas तो जो gas जैसे अपने पहले देखा था कि helium और आरगन दो या इन दोनों का mixture यहां पर यूज होता है और fine work produce करती है यह लोग फिलो रेट आप गयास में तो यहां पर गयास का जी percentage वह भी कम लगता है वैसे यह नार्मल तोर पर उसके लिए है जिसमें कि अपन electrode यूज नहीं करते हैं या filler material यूज नहीं यूज करते हैं filler material जहां पर यूज नहीं करते हैं वहां के लिए यह रहता है कि पर इसकी तो कि अब यह तो आपन को करना है रिजिस्टेंस वेल्डिंग वहां नेक्स्ट क्लास में देखते हैं रिजिस्टेंस वेल्डिंग और उसकी कुछ टाइपस है वो और फिर कुछ अलग से और दूसरे टाइर्स हैं आर्क वेल्डिंग के वो करना है और इसके जो डिफेक्ट्स हैं वो अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ते हैं ठीक है चलिए थैंक यू